नमस्कार दोस्तों आपको मेरे इस्चनार रिपोर्ट पांडा में दोस्तों आज की इस वीडियो के माद्यम से मैं आपको बताऊंगा पोस्ट आपिस अपने ग्रांकों को NSC National Saving Certificate Scheme के ताहद पांस साल में आपको 29 रुपया दे रही है सीधे सीधे आपके खाते में तो दोस्तों मैं आपको फड़ा फड़ बता देता हूँ कि पोस्ट आपिस NSC Scheme में कौन लोग निवेश कर सकते हैं क्या है इसका क्राइटेरिया कैसे इस स्कीम को ओपेन करें मिनमम कितना रुपय सी स्कीम को स्टार्ट कर सकते हैं और मैक्सिमम कितना कितने साल के लिए कितने साल के बाद मैचुरूटी पूरा होगा क्या इस स्कीम में पैसा जमा करने पर टैक्स में बेंफिट्स मिलेगे की नहीं मिलेगी पोस्ट आपिस NSC Scheme 2023 के उपर अभी कितना इंट्रेस्ट रेट मिल रहा है फ्रॉम एक जुलाई से पोस्ट आपिस NSC Scheme को लेने के लिए क्या डॉक्मेंट्स देना होगा दोस्तों पोस्ट आपिस NSC Scheme 2023 से जुड़ी तमाम जानकारी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के माद्यम से और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे इस चानल रिपूट पांडा को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर ले ताकि मैं इसी तरह का इन्वेश्टमेंट से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहा हूं तो दोस्तों चलिए जानते हैं पुस्ट आपिस नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट एन एस सी अस्कीम 2023 के बारे में दोस्तों अगर आप पांच सालों के लिए एपडी के प्लानिक कर रहे हैं तो बेहतर है कि आप पुस्ट आपिस की सेविंग सर्टिफिकेट स्कीम में एफडी से ज्यादा इंट्रेस रेट मिल रहा है फ्रॉम एक जुलाई से इसमें पैसा पुरी तरह से सुरच्छित है और इसमें जमाराशी पर सरकार के तरफ से कारंटी मिलती है इसलिए पुस्ट आपिस NSC की में अगर आप पैसा नी बेश करते हैं पांस साल के लिए तब आपको पुस्ट आपिस देगा 29 रुपया सीधे-सीधे आपके खाते में दोस्तो अब मैं आपको बता देता हूँ खरीट खरीद सकते हैं और इसमें मैक्समम निवेस करने की कोई भी लिमिट नहीं रखी गए आपके पास जितना पैसा है आप उतना इसमें मैक्समम जमा कर सकते हैं इस स्कीम में निवेस किये गए पैसों को पांस साल के पहले आप भी ड्रॉर नहीं जाएगा दोस्तों nsc को pass book के रूप में चारी किया जाता है nsc के issue को किसी अन्वक्तिकों transfer भी आप कर सकते हैं हाला कि यसा मैचूर्टी होने से पहले केवल एक ही बाद किया सकता है इसमें एक ब्यक्ति से दूसरे ब्यक्ति को certificate transfer issue होने की तारीक से मैचूर्टी के दोस्तो डागर यानि पोस्ट आपिस की फेमस स्कीम में एक National Saving Certificate है, जहां FD के मुकाबले बेहतर ब्याज मिलता है, फिलाल अभी National Saving Certificate स्कीम में अभी सलाना 7.7% फिजदी की दर से ब्याज मिल रहा है from 1st July, तो दोस्तो अगर कोई ब्यक्ति पोस्ट आपिस NSC स्कीम में 20 लाक रुपया जमा करता है, 5 साल के लिए, तो 7.7% इंटरेस्ट रेट के हिसाब से उस ब्यक्ति को मिलेगा 28,90,60 रुपया, यानि की 29,00 रुपया मिलेगा उसको खाते में, दोस्तो अब जान लेते कि NSC एकाउंट को ओपन कैसे करें, तो दोस्तो आप किसी भी नरिस्ट प इमीन पोस्ट आपिस, तो आधार कार्ट, पैन का 2 फोटो और 3 मॉंस बैक एस्टेटमन देना होगा आपको, तो दोस्तों उमीद करता हूं कि आज की जनकारी आपके लिए वैलेवर होगी, तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अबने दोस्तों के बीच, और कुछ डाउट है तो आप नीचे कमेट करके पुछ सकते हैं, और दोस्तों मेरे चनल रिपोर्ट पांडा को सब्सक्राइब, जिरू करें, थैंक्यू